नमस्कार दोस्तों आज इस प्रोग्राम में हम आपको बताने जा रहे हैं डाक्टर रेक्वेक की पेटर्न दवाईयों को मिसे में पीछे हमने वीडियो भाग 265 में एक सिले की 18 तक का डिटेल बताया था और उसके बाद हमने अजिस बताने जारे हैं डाक्टर दिक जर्मनी गीड की पेटेंट आती है इसको जिसे अगर आपको किसी दवा का सही प्रिस्ट इपसव किसी वीमारी नहीं मिल पा रहा है आपको ह्राब नहीं हो पा रहा है तौक तो आप इस दवा को बिन पिन को बिचे भी आप तो आज हम आपको 42 के बारे बताने जा रहे हैं 42 से पूरा बताएं कि जहां तक पोच सकेगा 42 है हेमोवेलिन सिरा स्थायर, सिरा इस्फीती, सिरा सोथ वेनसिस्टेसिस, वेरिकोसिस, इंफ्लमेशन आप्टर वेनिस सिराएं इस्थिर हो जाना, फूल जाना सिराएं के विभिन्द रोब, सिराएं का छाजन, सिराएं में प्रदाह निम्नांगों का सिरा सोथ हो जाना इसके साथ ही भाड़ीपन के रूभूती होना अंतत्रा छाजन वा खुजली हो जाना तो इस दमा कु लिया जाता है इसके बाद हर्बा माइन ये दमा का ड्राफ्ट है अस्थमा ड्राफ्ट है तो स्वास दमा ब्रंकल अस्थमा और दमा जनित स्वास नलियों का प्रदाः मनि कि अलर्जिक ब्रंकाइटिस अस्थमेटिक ब्रंकाइटिस स्वास दमा की सारभूत हो सदी है यानि कि स्वास दमा ब्रंकेल अस्थमा और द जिन लोगों को दमा है वो इस दवा को रगलर यूज़ कर सकते हैं लंबे समयते हैं इसके बाद है हाइपो टोनौल रक्त संचार संबंधी विकार इस दवा को लिया जाता है ये है आर्ट चोगालिस इसके बाद है आर्ट पैतालिस इसका नाम है लेडिगिन ये स्वर्यंत्र और स्वास्यंत्र के रोगों की दवा है गले की खरास जो बहुदा गायकों कलाकारों सिक्षकों तता वक्ताओं में पाई जाती है स्वर्यंत्र की सर्दी के साथ घाओ बन जाने जैसी है नुबूती और खरास तो इस दवा को लिया जाता है इसके बाद है मैनिर्यूम बाहों तता हाथों के आमवात में हाथ का बाह का रिमेटिजम हो जाता है दर्द रहता है रिमेटिक पेन रहता है तो इस दवा को लिया जाता है बाहों तता हाथों का आमवात और गठिया साथ ही जोडों की सूजन तरुर रोगावस्थाओं में जोडों का सुन्पन और सूजन जो जोडों को विरूप रचना वा प्रदाह का लक्ष हो है तो ये दवा लिया जाती है आर फॉर्टी सिक्स इसके बाद है नूरो ग्लोबिन गर्भासे सम्मंदी सारे रोम इसमें गर्भासे के अंदर गोला पन्ने जेसी अनगूती पेट से लेकर गले तक सिक्लन और रुकावट सोर गुल के प्रती सम्मेदन सीलता इस्त्रियों में घबडाहट वा मुर्चावायू अंड गर्भास गले के अंदर तपकन और शिक्लन होना रितु इस्त्राव नियस समय से पहले वा प्लचुर मात्रा में तो इस दवा को देना चाहिए। में एक पूरक हो सदी है उपरी वायूनलियों के समस्त सर्दी जनित रोगों में एक पूरक अत्वा विकल्प के रूप में प्रयुक्त की जाने वाली दवा इसकंद पट्टिकानों के बीच वाली जगह कमजोरी और दर्द बेचेनी रात को होने वाला पसीना तो ये दवा दी जाती है। जो कभी कभी उजरांगों तक भी फैल जाता है। अत्वार रात के समय में वह और अधिक बढ़ सकता है। त्रिक प्रदेश में बार बार होने वाले दर्द जो स्वेत प्रदर की पुरर विसाक्ता की कारणों होते हैं। इसमें स्वेत प्रदर की चिर्शा दाग देने दिथा अन्य उपायो द्वरा की जाती है। तो ये दवा यूज किया थी है। इसके बाद है थाइरियोसिन अक्टू विसाक्ता थाइराइड इंटॉक्सिकेशन अबटू विसाक्ता गलखंड की सिकायत नेत्र सोथी गलखंड अक्टू ग्रंथी की विसाक्त अवस्था के साथ हाथों में कमपन गागल नेत्र अर्थात नेत्र सोथी गलखंड पसीना अन्तिता दस्त और दुबलापन तो ये दवा दी जाती है इसके बाद है वो मीशन ये उल्टी की और सफर में होने वाली बिमारी की दवा है मिचली की दवा है मिचली अवस्था की अनभूती उधाराण के लिए जब गाली चला रहे हो या वायुयान समुद्री रूखलता सगर्भ कालीन मिचली प्रसामक प्रभाव अन्य रोगों के फल सुरूप होने वाली मिचली समवहन दौर्बल्य पेट की सर्दी सागर्भता के भिन भिन चलां बच्चों को होने वाली मिचली इस्तन पान करने वाले सिस्वों और बच्चों को होने वाला एसी टोन पदार्थ का वमन सो कर जागने पर तथा प्यक्डों की पेट की सर्दी ठंडा पसीना और कमजोरी खास दौर्ट से समवहन दौर्बल्य तथा पित्वसूल से पहले वक्रसूल के साथ वमन होने पर एक पूरत अवसधी यह वही सांति इसके बाद एक कमडोनिल सामान न मुगासे यहवना रम्पुनसियां क्वचा के समूशों जब तदधा पीम्मय रोग घजन और क्वचा का प्रदा मूहासे की दवा है यामबणारम की समय निकालाते हैं यह नगकी एकने पिंपर्पशकी दवा है एकने वल्गेरिस हैं इसके बाद रारच वंय। इंबैलियन यह मस्तिस्क क्रियात्मक क्र्यात्मक दोस्ट ब्रेन की गडूबड़ी जो जो प्राबलम माह होती है उसका ये इलाज करती है functional disturbance of the brain मस्तिस क्रिया के इसके बाद है रूटाविल आर पचपन घायल हो जाने की सभी अवस्थाएं घावों पर विरोहन प्रभाव अनेग प्रकार के घाव हड्डियों की तूट फूट हड्डी का जोड उखल जाना मोच आना प्रमस्तिक संगटन तथा दिमागी चोट गोली लगने या तेजधार वाले हतियार से बनने वाले घाव जिसमें खून बैता है इससे जोड संक्रमा तथा विसेलेपन के लिए एक पूरत अवस्थी के रूप में तथा सामान नितोर पर प्रियूप्त किया सकता है क्योंकि शरीर की रच्षात्म सक्ति पर इसका उद दायक है जिनके हिर्दे पर अधिक दबाव पड़ता है आमवात में इसकी योगिता तब पाई जाती है जब उसका कारण कोई चोट हो पुरानी चोट की वज़े से गर्यूमेटिजम है तो भी ये दबा काम करती है इसके बाद है आक्सी सैन क्रमी निस्सारक कीलों की दबा हो जाएगी हर प्रकार के कर्वी बारीक और लमबे वा बारीक किले सभी भी दिये जना है विशिस्ट प्रकार के रोध गलन खास त्वर से फीता कर्मी के गलने सरणने की हालत में पर्यूप्त की जाने वली प्रमुक हो स्नी तो ये थी आर्चपण इसके बाद इसकोरो सें आर सत्तावन फेफणों का टानिक मृदूतकों से परिपूर्ण अंगों की दुरबलता खास तौर से फेफणों की कमजोरी जिसके करण कमर में कमजोर हो जाती है रातों को पसीना होता है ठंड पकड़ लेती है रक्त संचार में रुकावट पैदा हो जाती है पाय थंडे पढ़ जाते हैं भूग नहीं लगती खोन की कमी और चेहरा पीला पढ़ के मुर्जा जाता है तो ये टानिक देना चाहिए इसके बाद है वनेडान जल सोथ रोधक गुर्दे की क्रिया तेज करती है फिल्दे की मान स्पैसियों की कमजोरी और चलसोथ प्रकट होना टांगों का सोख विब पैसियों की दुलबगता की कारों पेट में पानी बरना अर्थाच जलोधर होना वक्र सोफ में भी इसकी प्रभाव सानिक लिए होती है इसके बाद है वे सीक लाइन वेसिक लाइन आर्ट फिक्टी नाइन मोटापा ये मोटापा रोधक दबा है अगेंस्ट आप सिटी स्लाइमिंग एफिक्ट दूबला होने के लिए मोटापा गरंतियों से होने वाली इस्तरावों की दोस्पूर्ण क्रिया के करण वजन पढ़ते जाने की प्रोति प्रारंबिक अवस्था में गलकंड का विकास रोकने के लिए प्रयूप की जाती है तो ऐसी अवस्था में दबा को दिये जता है तो दोस्तों आज बस इतना ही से अगले वीडियो में तो इन दवाओं को आप यूज कर सकते हैं यह प्रेटेंट दवाओं हैं डाक्टर टिक्वेक जर्मनी की आती है थोड़ा महगी पढ़ती है लेकिन धीरे जरब के खाते रहने से लाब निस्टिक मिलता है सुब कामनाओ को साथ मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए नमस्तों